IPL 2023 के लिए चेन्नई पहुंचे महेंद्र सिंह धोनी, शुरू हुआ चेन्नई सुपर किंग्स का ट्रेनिंग कैंप। जानेंगे क्या है पूरी खबर, वीडियो को पूरा देखें। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। चेन्नई सुपर किंग्स के कैंप से जुड़ी हर एक अपडेट सबसे पहले पाने के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आईपीएल 2023 का सीजन 31 मार्च से शुरू होने जा रहा है। बीसीसीआई शेड्यूल पहले ही जारी कर चुकी है। शेड्यूल के अनुसार चेन्नई सुपर किंग्स को अपना पहला मुकाबला भी 31 मार्च को ही खेलना है। ये मुकाबला नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद में खेला जाएगा। पहला मुकाबला चेन्नई सुपर किंग्स और गुजरात टाइटंस के बीच खेला जाना है। आईपीएल 2023 के लिए चेन्नई सुपर किंग्स की टीम काफी मजबूत नजर आ रही है और निश्चित तौर पर धोनी की ये टीम प्रबल दावेदार भी है। चेन्नई सुपर किंग्स का प्रदर्शन भले ही पिछले सीजन में बिल्कुल भी अच्छा न रहा हो, लेकिन आईपीएल 2023 के लिए इस टीम में कई बेहतरीन खिलाड़ियों को शामिल किया गया है। बेन स्टोक्स के शामिल होने के बाद ये टीम और भी मजबूत नजर आ रही है। इसके अलावा इस टीम में कई बेहतरीन बल्लेबाजों के अलावा कई ऐसे गेंदबाज हैं जो अपने दम पर मैच को पलटने की क्षमता रखते हैं। आईपीएल 2023 के लिए चेन्नई सुपर किंग्स की टीम ने अपनी तैयारियां भी शुरू कर दी हैं। चेन्नई सुपर किंग्स के ज्यादातर खिलाड़ी चेन्नई पहुंच चुके हैं। आपको बता दें, जितने भी विदेशी खिलाड़ी चेन्नई की टीम में शामिल हैं, वो खिलाड़ी भी बहुत ही जल्द चेन्नई पहुंचेंगे और प्रैक्टिस कैंप का हिस्सा बनेंगे। चेन्नई सुपर किंग्स के कप्तान महेंद्र सिंह धोनी भी चेन्नई पहुंच चुके हैं। आपको बता दें, चेन्नई पहुंचते ही महेंद्र सिंह धोनी प्रैक्टिस कैंप का हिस्सा बनने वाले हैं। महेंद्र सिंह धोनी ने लगभग 15 दिन पहले से ही अपनी तैयारियां शुरू कर दी थी, लेकिन अब वो ऑफिशियल प्रैक्टिस कैंप का हिस्सा बनेंगे। पहले उन्होंने अपनी तैयारियां रांची में ही शुरू की थी, लेकिन अब वो चेन्नई में बल्ले से हाथ आजमाते हुए नजर आएंगे। आपको क्या लगता है, क्या आईपीएल 2023 में चेन्नई सुपर किंग्स की टीम खिताब जीत सकती है या नहीं? आप अपनी राय नीचे कमेंट करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें।